बियार्डी मेडिकल कॉलेज में युक्ती के साथ गैंगरिब मांगले की जाच कर रहे पुलिस ने संसनी खेश खुलासा करते हुए युक्ती के प्रेमी अबराद एहमत को गिरफतार किया है गिरफतार युवक कुशी नगर के थाना राम कोला के सगहा गाउं का रहने वाला है जो युक्ती से दो सालों से प्रेम करता था लेकिन उसके साथ संबन बनाने में सफन नहीं हो पा रहा था जिसके कारण उसने ये सब नाटक रचा पुलिस लाइन सभागार में घटना का खुलासर करते हुए स्पी नौर्थ रोही सिंग सहवार ने बताया कि घटना के बाद लड़की लगातार बयान बदल रही थी इसी से सपश्ट हो गया था कि लड़की पुलिस को गुम रहा कर रही है गौरको न्यूस से बात करते हुए स्पी नौर्थ ने बताया लड़के ने अपना एडिकाड दिया था तो उस बात के पूरे सभूत है कि 6 तारिक को 6 जून को यहां पर आता है रात पर रुके जब यूती के पीडिता के बयान लिये गए और अन्य साक्षों की जो छानमीन की गई तो इसमें पाया गया है कि जो पीडिता है उसने बहुत सारी चीजें पाया जागया कि 6 जून को जो इसका प्रेमी दो साल से इनका प्रेम संबन था चैजून को यहां पर एक गेस्टाउस है धरमचाला में यहां गोरकपूर यह आये थे और रातरी को यहां यह रुके थे इसके बाद जो यूती थी वो अपने घर वापस गई और यूती के जो इस प्रेम संबन के बार में पता था और वो इसका ग्रोध करते थे और इस वजए से जो लड़की थी वो काफी परेशान रहती थी नाराज भी रहती थी और इसी दौरान वो 17 जून को अपने घर से बलरामपूर से भाग गई बलरामपूर से भागन के बाद वो अगले चा परेशान आती उससे यहां पर पहुंची उसके बाद यह दोनों और जो यह इसका जो प्रेमी उसके पास इतने रुपए नहीं थे कि वो गेस्ट आउस में रुखें तो यह मेडिकल कॉलेज चले गए जहां भीड़बाद रहती है वहां इन्होंने खाना अगरे खाया शाम की बाद भी नहीं हो पा रही थी इससे तो इसने उसी दौरा ने इसके मन में उसके साथ जबरस्ती शारिक समन्द बनाने का इसकी दौरा कोशिश की गई वहां कॉलेज की छतपेश को ले जाया गया जहां पर युवती के दौरा जब शोर सराबा मचाया गया तो वहां जो करने की कोशिश की गई और बलातकार का प्रयास किया गया जिसका हम पुलिस को अब आज 164 का बयान कराया जाएगा और जो इसका जो अभ्युक्त है उसको गिरफतार करके जील भेह जा रहा है जो पीडिता है उसको गरा कुछ काल्पनिक चरित्रों को इसमें बनाया गया व घरवालों की नाराजगी और उनके डर से बचने के लिए लड़की के तोरह कुछ काल्पनिक पात घड़े गया जिससे की जो सचाही है जो असली सचाही है और इसका जो प्रेमी है उसके बारे में घरवालों को दुबारा बताना चलता है